नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप सबका Ashu Thakur यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपना जो e shram card है उसे कैसे बनवा सकते हैं। सो दोस्तों, घर बैठे बहुत ही आसान तरीके से आप अपना जो e shram card है उसे बनवा सकते हैं। ये वाला कार्ड आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। सो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपना ये वाला कार्ड कैसे बनवा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जो भी दोस्त इस चैनल पर पहली बार ही आए हैं, जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना जी, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सबके साथ शेयर भी ज़रूर करना। सो आओ अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने register dot e Shram dot G O V जो साइट है उसको ओपन करना है। सो दोस्तों, अब यहाँ पर आपको सेल्फ registration की ऑप्शन दिख रही है, जहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है वहाँ पर आपने अपना जो Aadhaar नंबर है जिसके साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक है वो एंटर करना है, और एंटर करने के बाद जहाँ पर जो कैप्चा दिया है उसको एंटर करना है। दोस्तों, अगर आप ई पी एफ ओ के मेंबर हो या ई एस आई सी के मेंबर हो तो आपने यहाँ पर येस करना है और नो कर कर ओ टी पी पर क्लिक कर देना है। सो आपके जो फ़ोन नंबर पर ओ टी पी आएगा आपने वो वाला ओ टी पी यहाँ पर एंटर करना है। ओ टी पी एंटर होने के बाद आप जहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको जो Aadhaar नंबर है वो वहाँ पर लिंक करना होगा। सो दोस्तों, Aadhaar नंबर लिंक करने के बाद आपने अपनी जो कंसेंट है वो भरनी है। यहाँ पर I agree लिखकर आपने सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वहाँ पर ओ टी पी आएगा, फिर आपने वो वाला ओ टी पी यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद जो आपके Aadhaar कार्ड के साथ जो आपकी डिटेल होगी उसको फैच कर लिया जाएगा। सो इस तरह से आपकी जो डिटेल है सामने आ जाएगी और यहाँ पर आपने I agree पर क्लिक कर कर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, उसके बाद आपने जो अपनी सारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो फिल करनी है। सबसे पहले आपने अपना मोबाइल नंबर फिल करना है, उसके बाद अपना alternative mobile number, email ID भी आप यहाँ पर अपना फिल कर सकते हैं। सो दोस्तों, ईमेल आईडी फिल करने के बाद जहाँ पर है मैरिटल स्टेटस, आपका जो मैरिटल स्टेटस है वो आपने जहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद आपने अपना जो फादर्स name है वो डालना है और उसके बाद आपकी जो सोशल कैटेगरी है आप वो लिख सकते हैं। उसके बाद आपका ब्लड ग्रुप क्या है वो एंटर करना है। अगर आप डिफरेंशियली एबल हैं तो यहाँ पर येस करना है, अदरवाइज़ यहाँ पर नो करना है। और अपना जो नॉमिनी है उसकी डिटेल्स यहाँ पर डालने के बाद आपने सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। सो दोस्तों, जब आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह का जो पेज है वो एंटर हो जाएगा। सो दोस्तों, जहाँ पर आपने अपनी जो रेजिडेंशियल डिटेल्स हैं वो एंटर करनी है, पूरा address आपने जहाँ पर फिल करना है। सबसे पहले आपने अपना जो हाउस नंबर है, उसके बाद आपकी जो लोकेलिटी है, उसके बाद जिस आप स्टेट में रहते हैं उस स्टेट में जो आपकी डिस्ट्रिक्ट है और आप जहाँ पर कितने सालों से रह रहे हैं वो भी फिल करना है। और उसके बाद अपने जो आपकी तहसील है, अगर आप migrant worker हैं तो यहाँ पर येस लिखेंगे, अदरवाइज़ नो लिखेंगे। सो उसके बाद आपने ये सब फिल करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जब आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो उसके बाद नेक्स्ट स्टेप ओपन हो जाएगा। सो दोस्तों, जहाँ पर जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें लिखा गया है कि जो आपकी educational qualification है वो क्या है। सबसे पहले आप अपनी जो educational qualification है उसको सिलेक्ट कर लेंगे। आपकी जो educational qualification के जो सर्टिफिकेट हैं वो आप जहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपकी जो मंथली इनकम स्लैब है आपने वो सिलेक्ट करनी है और उसके बाद अपनी जो इनकम सर्टिफिकेट है वो आप जहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, ये मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद आपने सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। सो दोस्तों, उसके बाद आपने जो अपना occupation है वो सिलेक्ट करना है। आपका प्राइमरी occupation क्या है यहाँ पर आप लिख कर देख सकते हैं, पर आपको जो वाली ऑप्शन ऑटो सर्च में आ रही है उसमें से ही सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये पता नहीं चल रहा तो आप जहाँ पर आई बटन दिया हुआ है आई बटन पर क्लिक करेंगे। जब आप आई बटन पर क्लिक करते हो तो जो सारे occupation हैं, जितने भी occupation इसके अंडर आ रहे हैं उन सब की जो डिटेल है वो आपको शो कर दी जाएगी। सो दोस्तों, जैसे ही प्राइमरी occupation के साथ आप देख रहे हैं click to view NCO code list, so आपको पीडीएफ की फॉर्म में ये वाली लिस्ट ओपन हो जाएगी। चार पांच पेजों की ये वाली पीडीएफ है जहां पर कोड के साथ साथ जो occupation है वो दिए गए हैं। सो आपने ये वाली सारी पीडीएफ को बड़े ही ध्यान से देख लेना है और आपका जो भी occupation है उसका जो कोड है उसको नोट कर लेना है। तो दोस्तों, आपने जिस कोड को नोट किया है जहां पर उसको एंटर कर देना है। वो कोड एंटर करने के बाद आपको जहां पर कितने सालों का एक्सपीरियंस है आपने वो लिखना है और आपका जो सेकेंडरी occupation है आप वो भी डाल सकते हैं। उसके बाद अपना जो आपका occupation certificate है आप भी जहां पर अपलोड कर सकते हैं, ये मैंडेटरी नहीं है। सो दोस्तों, आपने जो है इसकी स्किल्स अपने आप सीखी है या कोई कोर्स किया है उसके बारे में भी आपको जहाँ पर लिखना है। सो दोस्तों, आप जहाँ पर लिख सकते हैं कि आपने जो स्किल्स हैं वो कोई कोर्स किया है या अपने आप ने जो कोर्स है वो सीखा है। सो उसके बाद ये सब क्लिक करने के बाद आपने सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। सो दोस्तों, ये सारी डिटेल्स आपने बड़े ही ध्यान से भरनी है और उसके बाद जब आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट पेज में आपने अपनी जो बैंक डिटेल है वो फिल करनी है। सबसे पहले अपनी जो बैंक का अकाउंट नंबर है बड़े ही ध्यान से वो डालना है और उसके बाद उस अकाउंट नंबर को कंफर्म करके दोबारा फिर से अकाउंट नंबर डालना है। फिर आपने जो अकाउंट होल्डर का name है वो डालना है और उसके बाद बैंक का जो आईएफएससी कोड है वो डालना है।
बैंक का जो name है वो लिखना है और जो ब्रांच का name है वो लिखने के बाद आपने सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। सो दोस्तों, जहाँ पर क्लिक करने के बाद आपने जो सेल्फ डिक्लेरेशन है वो देनी है। यहाँ पर प्रीव्यू एंड सेल्फ डिक्लेरेशन की ऑप्शन आ जाएगी। आपने अपनी सारी डिटेल्स को एक बार ध्यान से देख लेना है। सारी डिटेल्स आपने देखने के बाद यहाँ पर डिक्लेरेशन पर टिक लगा देना है। टिक लगाने के बाद आपने सबमिट पर क्लिक करना है। सो दोस्तों, जब आप सबमिट पर क्लिक करते हो तो जहाँ पर आपको एक ओटीपी आएगा, आपने वो वाला ओटीपी यहाँ पर एंटर करने के बाद वेरीफाई पर क्लिक करना है। जो ओटीपी आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर आएगा। सो इसके बाद आपने इसको सबमिट कर देना है। जब आप सबमिट पर क्लिक करते हो तो जो आपका कार्ड है वो बनकर रेडी हो जाता है और आपको इस तरह से आपका जो कार्ड है वो शो होगा। सो दोस्तों, आपने इस कार्ड को प्रिंट कराकर अपने साथ रख लेना है जो आपके इन फ्यूचर यूज़ होगा। सो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये जानकारी ज़रूर अच्छी लगी होगी और इसी तरह की अपडेट्स देने के लिए इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।